आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं यहाँ पे फाइव बैंकिंग ऐप्स के बारे में जिससे आप लोन ले सकते हो। आपको किसी भी ऐसी Loan App से ज़रूर लेन, लोन लेने की ज़रूरत नहीं है जो ज़्यादा इंटरेस्ट आपसे चार्ज करती है, ज़्यादा प्रोसेसिंग फ़ीस यहाँ पे चार्ज करती है। लेकिन हम जो बैंकिंग ऐप्स के बारे में बताने वाले हैं उनकी कुछ टर्म एंड कंडीशंस हैं जिनको जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना होगा। और इसमें दोस्तों कम से कम आपको दस हज़ार लोन मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि दस से बीस हज़ार ही लोन मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आप चार हज़ार पाँच हज़ार का लोन अप्लाई कर सको। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा छोटे मोटे लोन यहाँ पे बैंकिंग सर्विसेज नहीं देती हैं, क्योंकि उनको अपना प्रॉफिट उसमें नहीं निकलता है, ठीक है। तो इसीलिए कम से कम वो ट्वेंटी थाउजेंड या फिफ्टी थाउजेंड से इनके लोन स्टार्ट्स होते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक आप ज़रूर देखते रहिएगा। अगर आप चैनल में नए इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसे कि हमने आपको पहले ही बताया था कि अगर आप Loan App से लोन लेते हो तो बहुत सारी इसमें कमियां होती हैं, जैसे कि आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट का एक्सेस, बहुत सारे एक्सेस लेना या फिर ज़्यादा इंटरेस्ट चार्ज करना, ज़्यादा पेनल्टी लगाना। लेकिन वहीं पे अगर आप बैंकिंग Loan App से लोन लेते हो तो बहुत सारी चीज़ें आपको कम रेट में मिल जाती हैं, जिसकी वजह से आप पे बहुत ज़्यादा बोझ नहीं होता है रिपेमेंट करने का। तो आज हम ऐसी ही पांच ऐप्स के बारे में जानने वाले हैं जो इस डायरेक्ट बैंक के ऐप्स के थ्रू यहाँ पे आपको मिलने वाला है। तो दोस्तों मैं आपको बोलना चाहूँगा, अगर आपको छोटे मोटे पैसों की नीड है, फाइव टू टेन थाउजेंड की नीड है या ट्वेंटी थाउजेंड की नीड है, तो ये नीड आप पैसे कमा के कर सकते हो पूरी, और आपको लोन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लोन छोटा हो या बड़ा हो, लोन एक लाइबिलिटी होता है जिसको हमें पे करना होता है ज़्यादा इंटरेस्ट के साथ, ज़्यादा मतलब कि पेनल्टी के साथ, या फिर आपको ज़्यादा ही देना पड़ता है। इसके लिए आप हो सके तो अर्निंग पे ध्यान दो। उसके लिए हम आपको कुछ ऐप्स रिकमेंड कर रहे हैं जो कि आपको सिर्फ रेफ़र करने पे व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे आपको पैसे देती है। तो उस ऐप्स का नाम है दोस्तों सबसे पहले Upstox ऐप्स है। जी हाँ दोस्तों, आप साइड स्क्रीन पे मेरे देख सकते हो, अपस्टॉक ने अभी क्या कर रहा है, पर रेफ़र का आपको अपस्टॉक दे रहा है एट हंड्रेड रुपीज़। जी हाँ दोस्तों, एट हंड्रेड रुपीज़ पर रेफ़र का दे रहा है। और सबसे बड़ी चीज़ है इसमें अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल यहाँ पे फ्री है। अगर आप आज के टाइम पे अकाउंट बनाते हो, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस टाइम पे फ्री है। हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो आने वाले टाइम पे काफ़ी टाइम बाद, तो शायद चार्ज लगने लगा हो, लेकिन अभी पूरी तरीके से फ्री है। अगर आपको इसमें अकाउंट बनाना है तो सिर्फ आपको अपना आधार कार्ड की डिटेल, पैन कार्ड की डिटेल और आधार लिंक नंबर होना चाहिए। ऐसा नहीं आपको अपलोड करना है कुछ, तो आप सक्सेसफुली अपना इसमें अकाउंट खोल सकते हो। जब आपका अकाउंट खुल जाएगा उसके बाद आप रेफ़र करके पैसे कमा सकते हो। दस रेफ़र पे आप आठ हज़ार रुपये बना सकते हो, सौ रेफ़र पे आप अस्सी हज़ार रुपये बना सकते हो इस ऐप्स के थ्रू, ठीक है। और भी ऐप्स के लिंक हैं डिस्क्रिप्शन मैंने दिए हैं दो ऐप्स के, जिसमें आप सिर्फ रजिस्टर करोगे दोस्तों तो आपको यहाँ पे हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ मिलेगा। तो डिस्क्रिप्शन को ज़रूर चेकआउट करो और यहाँ पे घर बैठे पैसे कमाओ। फिर भी रिक्वायरमेंट नहीं होती पूरी, तो यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ Loan Apps की नेम। तो जो सबसे पहली ऐप्स के बारे में यहाँ पे बताने वाला हूँ उसका नाम जो है दोस्तों वो है I D F S C first bank. जी हाँ दोस्तों, I D F S C first bank.
अब मैं आपको डायरेक्ट स्क्रीन पे लेके चलूँगा, वहाँ पे पूरी डिटेल के साथ हम बात करेंगे हर एक लोन ऐप्स की। तो चलिए चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे और वहाँ ले जाके हम बताते हैं।
तो सबसे जो पहली ऐप है दोस्तों जो है I D F S C first bank है, जो कि लोन ऑनलाइन इससे अप्लाई कर सकते हो। फाइव मिलियन प्लस डाउनलोड हो चुके हैं, दो लाख समथिंग इसके रिव्यूज़ हैं और फोर पॉइंट टू स्टार की रेटिंग है, जो कि सही है। और बात करें इसमें स्पेशल ऑफर भी आपको मिलता रहता है टाइम टू टाइम, अगर आप टाइम से छोटा मोटा लोन पे कर देते हो। इसमें बहुत सारे लोन के ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, या फिर आपने ऑफलाइन लोन लिया है तो इसमें आप लोन अपना लोन की डिटेल्स यहाँ पे देख सकते हो। अब हम बात करते हैं कि आपको कैसे ये लोन मिलेगा, तो इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, ठीक है। तो आपको क्या कैसे मिलेगा ये लोन, तो इसकी जो एलिजिबिलिटी है वो होना चाहिए आपका इंडियन सिटीजन होना चाहिए, आप आपकी उम्र तेईस साल से ज़्यादा होनी चाहिए और आप सर्विसेबल लोकेशन में अवेलेबल होने चाहिए। सर्विसेबल लोकेशन मतलब होता है कि I D I D F S C का जहाँ पे ऑफिस हो या फिर आपका कोई ब्रांच हो, तो वहाँ पे आप अगर है नियरेस्ट तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ईजिली आपको मिल जाता है। लेकिन आपको बैंक स्टेटमेंट लगती है ताकि आपकी इनकम वेरीफाई हो सके, या फिर आप एक कोई मिनिमम ट्रांजेक्शन करते रहते हो इस बैंक के थ्रू तो आपको यहाँ पे ऑफ़र अवेलेबल हो जाता है, ठीक है। तो आप ट्राई कर सकते हो क्योंकि इसकी रेटिंग्स और रिव्यूज़ और डाउनलोड्स भी अच्छे हैं यहाँ पे, और काफ़ी स्पॉन्सर्स भी किया है इन्होंने। अब बात कर लेते हैं दोस्तों स्पॉन्सर जो किया है, जैसे के बी सी शो को किया है, कौन बनेगा करोड़पति, और बहुत सारे शोज को किया है, तो इस टाइम पे ये लोग दे रहे हैं, ठीक है, इन पे लिक्विडिटी है। तो बात कर लेते हैं दूसरी ऐप्स की। तो दूसरी ऐप्स की दोस्तों बात करें तो उसका नाम है आई सी आई सी जो है मोबाइल। जी हाँ दोस्तों, आई सी आई सी की ऐप्स है। अगर आप आई सी आई के यूज़र हो तो आपको तो प्री अप्रूव्ड ऑफर मिल जाता है, जैसे ये प्री अप्रूव्ड ऑफर आपको लिमिट मिल जाती है जिसमें आप कोई भी लोन ले सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए ये है दोस्तों, अगर आप आई सी आई सी के यूज़र्स नहीं हो तो उसके लिए आपको वेबसाइट में जाके बात करना है, और वेबसाइट में कैसे जाना है मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको 10.5 की मिनिमम इंटरेस्ट पे यहाँ पे मिल जाता है कम से कम, है ना। और उसमें सम, कम से कम आपको 50,000 का लेना ही पड़ेगा। जैसे कि मैंने आपको इस पहले ही बताया है कि इसमें हमेशा आपको फिफ्टी थाउजेंड से बड़ा ही लोन मिलेगा। तो ऐसा सीन है दोस्तों यहाँ पे कि आपको बड़ा ही लोन मिलता है, इसमें छोटे लोन यहाँ पे नहीं देते हैं। बात करें ई एम आई कैलकुलेटर भी अपनी ई एम आई कैलकुलेट कर सकते हो अगर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट अच्छा यहाँ पे मिलता है। जिस भी रेट ऑफ इंटरेस्ट, जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है उसमें आप अपनी ई एम आई कैलकुलेट कर सकते हो कि आपको कितनी ई एम आई लगेगी, ठीक है। और अगर बात करें इसके दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, अगर आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जानना है तो इसको बैक करना पड़ेगा। तो।
कि इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आपको कैसे इसमें इंस्टेंट मिलेगा। तो हम इसको बैक कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपकी उम्र तेईस साल से अंठावन साल होनी चाहिए और आप एक सैलरीड होनी चाहिए जिसकी मिनिमम सैलरी तीस हज़ार होनी चाहिए। ये दोस्तों मैं किसके लिए बता रहा हूँ दोस्तों, जो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं और जो इसके यूज़र्स नहीं हैं उसके लिए आपको सैलरी लगेगी। और अगर आप ऑलरेडी यूज़र्स हो तो आपको प्री अप्रूव्ड ऑफर यहाँ पे मिल जाएगा। सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए क्राइटेरिया क्या है, अट्ठाईस साल उम्र होनी चाहिए कम से कम आपकी, और यहाँ पे आपको इतनी चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों दूसरी ऐप्स की। ये तो दूसरी ऐप्स थी। बात करें अगली ऐप्स की दोस्तों तो तीसरी ऐप्स है आई I F L loan है, जिसमें आ, आपको स्टेटमेंट के बेसिस पे भी लोन मिल जाता है। अगर आप बिजनेस कुछ भी थोड़ा मोड़ा करते हो सो कर सकते हो तो आपको इसमें एस एम ई लोन मिल जाता है, ठीक है। और ज़्यादा बड़ा तो नहीं मिलेगा, because अगर ज़्यादा बड़ा आपको चाहिए तो आपको I T R देना पड़ेगा, I T R के बेसिस पे मिलेगा। लेकिन अगर आपको छोटा मोटा चाहिए तो उस केस में आपको छोटा सा स्टेटमेंट आपको दिखाना है, उसके बेसिस पे आपको लोन मिल जाता है इस पर, ठीक है। हालांकि मैं कोई रिकमेंड नहीं करता, लेकिन अगर आप ऐप्स के थ्रू अगर आपने मन बना लिया लेना ही लेना, तो इससे पहले आपको बैंक्स की ऐप्स के थ्रू ट्राई करना पड़ेगा। तो मैं यही बोलना चाहूँगा, आप बैंक्स के थ्रू लो या बड़ी एन बी एफ सी के तहत लो तो ज़्यादा बेटर होगा। थर्ड हो गई आई I F L, जिसके डाउनलोड्स भी अच्छे हैं, रेटिंग्स भी 4.5 स्टार की है, तेरह हज़ार से ज़्यादा लोगों ने दिया है। दोस्तों एक ऐप्स है जिसका नाम है बंधन, एम बंधन है, जिससे आप अप्लाई कर सकते हो लोन के लिए, लेकिन इसमें आपका अकाउंट होना चाहिए और आपको थोड़ा सा बैंक विजिट के लिए भी जाना पड़ सकता है, ठीक है। तो ये ऐप्स भी है जिसमें आप ट्राई कर सकते हो, इसमें भी आपको छोटा मोटा सा कुछ बिजनेस शो करना पड़ता है और ये ऐप्स भी आपको लोन देती है, ठीक है। तो ये भी एक बैंकिंग की ऐप्स है, बंधन एक नया बैंक है, प्राइवेट बैंक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा लोन डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। तो चौथी ऐप्स है बंधन। पांचवी ऐप्स की बात करें तो दोस्तों ये है एस बी आई का लो, एस बी आई लोन, ठीक है। लेकिन ये योनो के थ्रू आपको लेना पड़ेगा और दोस्तों इसमें आपके लिए एस बी आई का बैंक अकाउंट होना ज़रूरी है और आपकी एक पर्टिकुलर एक सैलरी क्रेडिट होनी चाहिए बैंक में, जिससे बैंक वेरीफाई करेगा और उसके बाद ही आप अप्लाई कर सकते हो। और भी दोस्तों बहुत सारी ऐप्स है, जैसे आपकी अगर बात करें आपका जो भी बैंक अकाउंट है, ठीक है, जिस भी बैंक में बैंक अकाउंट है, तो अगर आपकी सैलरी आती है मिनिमम तो आप डायरेक्ट उसमें जाके अप्लाई कर सकते हो, आपको इंस्टेंट मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन ऐप्स के थ्रू भी कर सकते हो, लेकिन पर्टिकुलर एक इनका क्या होता है, क्राइटेरिया होता है अप्लाई करने का, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा, और समझ में आ गया वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।